प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि ये वीडियो आपको बहुत अधिक अनुग्रह देगा। इस तरह के सैकड़ों वीडियो हमने पोस्ट किए हैं और नियमित रूप से पोस्ट करते रहते हैं। इस कारण मेरे एक अनुरोध है, इस वीडियो के नीचे SCRIBE नाम का एक बटन है, उसको जरा प्रेस कर दें। उसके बगल में एक घंटी का बटन है, उसे भी प्रेस कर दें। यदि ऐसा करेंगे तो हम कोई भी नया वीडियो पोस्ट करते हैं तो आप उसे मिस नहीं करेंगे। हमको भी बहुत प्रोत्साहन मिलेगा जब यह, जब हम ये देखेंगे कि लोग इन वीडियोस के द्वारा अनुग्रह पा रहे हैं। प्रभु आपको अपना अनुग्रह दें। उत्पत्ति दो के अठारह में हम पढ़ते हैं, प्रभु परमेश्वर ने कहा, मनुष्य के लिए अकेला रहना उचित नहीं है, मैं उसके लिए उससे मेल खाने वाला या मेल खाने वाली एक सखी की सृष्टि करूँगा। कई लोग जानना चाहते थे कि मैंने ये अनुवाद किस आधार पर किया है। एक्चुअली सखी शब्द जो मैंने यहाँ कहा है, ये दो हिब्रू शब्दों से आया है। पहला शब्द है आइजर और दूसरा शब्द है नेगाड, नेगेड। आइजर नेगेड का मतलब है कि पुरुष से मेल करने, मेल जिसका हो, जो पुरुष का कॉम्प्लीमेंट हो। नेगेड का मतलब है पूरक, तो पुरुष का पूरक। और हम में से हर व्यक्ति के जीवन में हमारे भाई, बहन, मित्र, माँ-बाप सभी हमारे पूरक होते हैं। इसीलिए परमेश्वर ने व्यक्तियों को परिवारों में रखा है। लेकिन सबसे पहला जो पूरक या जो कॉम्प्लीमेंट करता है, ऐसे व्यक्ति की परमेश्वर ने जो सृष्टि की वो स्त्री थी। तो यहाँ परमेश्वर के कहने का मतलब, हमारी भाषा में जब हम उसका अनुवाद करते हैं तो अनुवाद ये होता है, पुरुष के लिए मैं उसके लिए एक उचित पूरक बनाऊँगा जो हर बात में उसकी मदद करेगी, जो कंधे से कंधा मिलाकर उसकी मदद करेगी। इसके पीछे एक कारण है। पहली बात, परमेश्वर ने जब मनुष्य की सृष्टि की थी, जब इस संसार का सृष्टि किया था या सृष्टि की थी, तब लगभग हर प्रकार के जीव जंतु में पूरकों का निर्माण किया था या सृष्टि की थी। दूसरी बात, परमेश्वर ने मनुष्य को एक सामाजिक सृष्टि बनाया, सोशल क्रिएशन, जिसको अपने चारों तरफ एक समाज की जरूरत है। उस समाज में जो उसके सबसे अधिक निकट होगा, घनिष्ठ होगा, वो उसकी सखा होगी। और स्त्री के लिए जो उसके लिए सबसे निकट या घनिष्ठ होगा वो उसका सखा होगा। ये दोनों ही एक दूसरे की मदद करेंगे। और ये मदद शब्द क्यों मैंने बोला, उसके पीछे कारण है। परमेश्वर ने उनको दूसरे अध्याय में, उत्पत्ति के दूसरे अध्याय में, पहले और दूसरे अध्याय में देखते हैं कि सृष्टि करने के बाद अदन की वाटिका की रखवाली का काम सौंपा, जो इस बात को बताता है कि मनुष्य पाप में फंस जाए उसके पहले ही परमेश्वर ने मनुष्य के लिए मेहनत का काम रखा। इवन अदन की वाटिका में उनको मेहनत करना जरूरी था। तो जब मेहनत करते हैं तब पुरुष के साथ स्त्री और स्त्री के साथ पुरुष, ये परमेश्वर का रखा हुआ क्रम है। और इसलिए इस तरह के जीवन को बिताने के लिए एक दूसरे की मदद करने वाले एक सखा और एक सखी की सृष्टि करेंगे, ऐसा परमेश्वर ने कहा। अब जो सवाल जो मैं आपसे पूछना चाहता हूं वो यह है कि जब परमेश्वर ने मनुष्य की सृष्टि की और परमेश्वर ने देखा कि सब कुछ अच्छा है, तो उस वैवाहिक जीवन के बारे में जब मैं परमेश्वर के ही वचन से बोलने जा रहा हूं, तब कुछ भाइयों और बहनों को क्यों लज्जा आती है, क्यों उनको डर लगता है कि कहीं बच्चे ना सुन लें? इसका एक ए, इसकी एक ऐतिहासिक पृष्ठभूमि है जो मैं आपको बताना चाहता हूं। और वो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि यह है कि परमेश्वर ने जो कुछ बनाया वो सब अच्छा है, ये देखा। मन, पुरुष और स्त्री की सृष्टि की, वो भी देखा कि अच्छा है। लेकिन परमेश्वर के द्वारा या परमेश्वर ने जो कुछ बनाया है उसमें हर चीज को भ्रष्ट करने की, करप्ट करने की कोशिश शैतान करता आया है। और शैतान का जो युद्ध का जो लक्ष्य है, भ्रष्ट करने के लिए जो लक्ष्य है, उसमें सबसे बड़ा लक्ष्य या टारगेट है परिवार, विवाह, परिवार। क्यों? इसलिए कि समाज में यदि आप विवाह को और परिवार को भ्रष्ट कर देंगे तो समाज पूरी तरह से धाराशायी हो जाएगा। आप पूछेंगे कि किस आधार पर आप ये कह रहे हैं? नंबर वन, प्रभु के वचन के आधार पर मैं बोल रहा हूँ। दूसरी बात, बहुत सारे मसीही और गैर मसीही लेखकों ने मानव इतिहास को लिखने में हाथ लगाया है। दस दस वॉल्यूम में मनुष्य का इतिहास लिखा गया है। जिन जिन लोगों ने इस तरह से मनुष्य का इतिहास लिखा है, उनमें से लगभग सभी लेखकों ने इस बात को स्वीकार किया है या कहा है या पॉइंट आउट किया है कि किसी भी राष्ट्र में जब विवाह बर्बाद हो जाता है, विवाह की जो जो विवाह के बारे में सोच है वो बर्बाद हो जाए या परिवार बर्बाद हो जाए तो राष्ट्र बर्बाद हो जाता है। अंग्रेजी में एडवर्ड गिबन नाम का एक बहुत ही प्रसिद्ध लेखक है, जिसने विश्व इतिहास की रचना की है। विश्व इतिहास और उसके अलावा रोमी इतिहास की रचना की है। उस इतिहास की विशेषता यह है कि वो न केवल इतिहास बताता है, बल्कि इतिहास के साथ साथ उसका विश्लेषण भी बताता जाता है। और एडवर्ड गिबन ने कई बार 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 इस बात को स्पष्ट किया है कि जो राष्ट्र और जो समाज परिवार को और विवाहित जीवन को भ्रष्ट कर देता है, वो राष्ट्र पूरी तरह से बर्बाद होकर नष्ट हो जाता है। दुनिया के सबसे शक्तिशाली साम्राज्यों में से एक था रोम। रोम के बारे में कहा जाता था कि इंग्लैंड के बारे में भी कहते थे, रोम के बारे में भी कहा जाता था कि सूर्य अस्त नहीं होता है, लेकिन सूर्य अस्त हो गया, रोम का भी अस्त हो गया। क्यों? परिवार और विवाह की को जो है उन्होंने भ्रष्ट कर दिया था। कितना भ्रष्ट कर दिया था ये सोच नहीं सकते। कभी यदि जरूरत होगी तो मैं आपको याद दिला दूँगा। तो इस तरह से शैतान ने शुरू से ही विवाह और परिवार के बारे में इन परमेश्वर ने जो कुछ कहा है उसको भ्रष्ट कर दिया। उसके परिणाम स्वरूप परिवार के बारे में मनुष्य की धारणाएँ गलत होने लगी। सारी दुनिया की विशेषता यह है कि सारी दुनिया में एक साथ ऐसा नहीं हुआ।
कभी पश्चिम में हुआ तो पूर्व में अच्छा चला, कभी पूर्व में गड़बड़ हो गया तो कहीं और जो है उत्तर में जो है वो सही चलने लगा। जहाँ तक भारतीय समाज की बात है, प्राचीन भारतीय समाज में विवाह को और परिवार को एक बहुत ही उन्नत स्थान दिया गया था, बहुत ही उन्नत स्थान दिया गया था। और भारत के जो प्राचीन लेखक और चिंतक हैं, उन्होंने सब विषयों के ऊपर सोच विचार करके बहुत ही विस्तार से लिखा था। इनमें से बहुत सारी पुस्तकें अभी भी हस्तलिखित रूप में उपलब्ध हैं। लेकिन हिंदुस्तान में जो ब्रिटिश, डच और जर्मन लुटेरे आए थे, वे लुटेरे इन हस्तलिखित ग्रंथों में से लाखों ग्रंथ चोरी करके लूट ले गए, जिसके कारण आज बहुत सारे ग्रंथ हमको उपलब्ध नहीं हैं। लेकिन जो उपलब्ध हैं उनके आधार पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि प्राचीन भारत में विवाह को एक बहुत उन्नत दर्जा दिया गया था, परिवार को भी बहुत उन्नत दर्जा दिया गया था, यौन संबंध को तो पवित्र माना जाता था। जी हाँ, आप पूछेंगे कि आप सोच समझ के बोल रहे हैं, बिल्कुल। प्राचीन भारत में पुरुष और स्त्री के जो शारीरिक संबंध है उसको इतना शुद्ध और पवित्र और उन्नत माना जाता था कि मंदिरों में मिथुन मूर्तियाँ बनाई जाती थी, क्योंकि पारिवारिक जीवन भक्ति का ही एक हिस्सा है ऐसा माना जाता था। मसीही समाज बहुत कम गैर मसीहियों के मंदिरों में जाते हैं, लेकिन पुरावस्तु शास्त्र में, आर्कियोलॉजी में इंटरेस्ट के कारण मैंने इनमें से कई मंदिर देखे हैं। जस्ट आर आप में से शायद कुछ लोगों को मालूम होगा कि आर्कियोलॉजी में मेरा बहुत, मेरी गहरी रुचि है और मैंने कई पुस्तकें पुरावस्तु शास्त्र के ऊपर लिखी हैं। इस संदर्भ में मैंने कई मंदिर देखे हैं जहाँ पर बहुत स्पष्टता से मिथुन मूर्तियाँ बनी हुई हैं, इसलिए कि प्राचीन भारतीय समाज पुरुष और स्त्री के यौन संबंध को ईश्वर दत्त या ईश्वर के द्वारा दिया हुआ वरदान मानते थे और इसलिए प्राचीन भारत में मान्यता यह थी कि ईश्वर के द्वारा दी हुई चीज का उपयोग ईश्वर की इच्छा के अनुसार ही होना चाहिए।
लेकिन ये जो सोचने का तरीका है, ये आज से लगभग 1500 साल पहले बदलने लगा, लगभग 1500 साल। और पिछले 200 सालों में बदल बदल कर, बदल बदल कर मनुष्य के सोचने का, भारतीयों के सोचने का तरीका एकदम भ्रष्ट हो गया। इसमें अंग्रेजों ने भी बहुत बड़ा पार्ट अदा किया। मैं याद दिलाना चाहता हूं, अंग्रेज हमारे मुक्तिदाता नहीं थे। आज बहुत सारे ईसाई लोग हैं जो ये कहते हैं कि अंग्रेजों ने आकर भारत को एजुकेशन दिया, वो किया, ये किया। उन लोगों ने काफी कुछ किया, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन दुनिया की सबसे प्राचीन सभ्यता भारतीय सभ्यता है। दुनिया की सबसे प्राचीन लिपियां भारतीय लिपियां हैं और दुनिया को अंक गणित और बीज गणित भारत ने दिया था, यूरोपियों ने नहीं दिया था। ये सब मन में रखकर हम आगे बढ़ें। अंग्रेजों ने हिंदुस्तान में जो 200, लगभग 200-300 साल या जो है जो राज्य किया, उन्होंने विवाह के बारे में हमारे सोचने के तरीकों पूरी तरह से भ्रष्ट कर दिया था। ये बात मैं याद दिलाना चाहता हूं। तो पिछले 200 सालों में अंग्रेजों के कारण और उसके अलावा अन्य बहुत सारे कारणों से विवाहित जीवन के बारे में भारतीयों के सोचने का तरीका बहुत ही ज्यादा भ्रष्ट हो गया था। और आज जब वैवाहिक जीवन के बारे में बात करते हैं तो विवाह का मतलब सेक्स है, लोग सोचते हैं। ये उस भ्रष्ट चिंता का परिणाम है। और शादी वगैरह के बारे में बात करते हैं तो लोग बड़ी लज्जा के साथ बात करते हैं। क्यों? अरे आदमी की नौकरी लगी उसके बारे में लज्जा नहीं, फर्स्ट क्लास में पास हुए उसके बारे में लज्जा नहीं, ईश्वर के द्वारा दिए गए एक इंस्टीट्यूशन, एक स्थापना के बारे में आपको लज्जा हो रही, क्यों हो रही है? कहीं तो कुछ गड़बड़ हुआ है। इसे बहुत अच्छी तरह से समझना जरूरी है, जिससे कि वैवाहिक जीवन के बारे में हम सही सही सोच सकें। उसी तरह से शादी के बाद बड़े ही शर्माते हुए, लज्जा से भरे हुए शब्दों में लोग पूछते हैं, कुछ खबर है क्या? जैसे कि कुछ खबर जो है वो अपने आप में कोई शर्म की बात है। सीधे सीधे पूछो कि शादी हो गई है और आगे कुछ डेवलपमेंट है क्या?
ये पूछने के बदले बड़े ही लजाते हुए लोग पूछते हैं। इसका कारण भी वही है, विवाह क्यों हमारे लिए शर्म या लज्जा की बात बन गई? और तमाम सारे प्रचारक लोग वैवाहिक जीवन के बारे में स्टेज पर जाकर क्यों झूठ बोलते हैं? मुझे याद है, एक बार एक वक्ता से मेरा पाला पड़ा था। उनके चार बच्चे थे और उन्होंने स्टेज पर दावा किया कि मेरी शादी के इतने साल हो गए हैं, मैं अपनी पत्नी के साथ मैंने सिर्फ़ चार बार शयन किया। मैंने सर पीट लिया कि यदि मूर्ख तुम्हें अपनी पत्नी की ऐसी उपेक्षा करनी थी तो बेहतर होता कि तुम्हारा सब कुछ काट पीट के तुमको हिजड़ा बना दिया जाता और जीवन भर वैसे रहते। कम से कम झूठ बोलने की तो नौबत नहीं आती। तुम स्टेज पर से सफ़ेद झूठ बोल रहे हो। ये क्यों हम इस तरह से स्टेज पर से भी अपनी पत्नी के साथ जो यौन संबंध है उसके बारे में सफ़ेद झूठ बोलते हैं? इन सब के पीछे पिछले 200 से 400 साल में जो बदलाव आया है वो है इसका कारण। आज ये संदेश जो लोग सुन रहे हैं, इनमें बहुत सारे लोग शहर के, शहरी जीवन के आदि हैं। शहरी जीवन में आजकल यदि किसी लड़के लड़की की शादी होती है तो उनको एक अलग से कमरा दे दिया जाता है, जहाँ तक हो सके उनको प्राइवेसी दे दी जाती है। लेकिन गाँव, ये आज जो लोग सुन रहे हैं उनमें से जो गाँव की पृष्ठभूमि के हैं, वे लोग मेरी बात जानते हैं, समझते हैं, देखते हैं। और जो लोग शहरी हैं उनको मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि आज से दो पीढ़ी पहले तक शहरों में भी यही होता था। आप पूछेंगे क्या होता था? शादी के बाद लड़की जो है सास उसे अपने बगल में सुलाती थी, वो अपने पति के साथ नहीं सोती थी, उसे सास के बगल में सोना पड़ता था। और लड़का जो है वो अपने बाप और घर में जो भी हो, बाप हो, चाचा हो, ताऊ हो, उसको उनके साथ सोना पड़ता था। लड़का लड़की को एक साथ सोने की अनुमति नहीं थी। अरे सोने की छोड़िए, एक साथ बैठ के बात करने की अनुमति नहीं थी। आप पूछेंगे शास्त्री सर आप सच बोल रहे हैं क्या? जी हाँ, ये सब मेरी देखी हुई बातें हैं। मेरी उम्र अब इतनी हो गई है कि मैंने इन बातों को देखा है। मैं एक गाँव में पैदा हुआ था।
मेरे दादा परदादा लोग व्यापारी थे, उसी गाँव में मेरी पैदाइश हुई। मुझे अभी भी याद है, इवन मेरे जन्म के बाद मुझे याद है, मम्मी को सास पकड़ के ले जाती थी कि इधर आके लेट, पापा को ताऊ जी पकड़ के ले जाते थे उधर आके लेट। आप पूछेंगे कि अच्छा ऐसा, बिल्कुल ऐसा था। आज भी बहुत सारे भारतीय परिवारों में ऐसा ही होता है। पति पत्नी के बीच में जो यौन संबंध है, जो यौन आकर्षक है, वो सब बड़े रहस्य में होता था। लड़की देखती रहती थी कि सासू माँ कब सो जाए, सासू माँ कब सो जाए, और जब उसे इस बात की गारंटी हो जाए कि सासू माँ सो जाएगी, सो गई है, तो सासू माँ के बगल से उठकर घर में जो खलिहान है या जहाँ भी थोड़ी सी प्राइवेसी है, जो पति के साथ आँखों आँखों में इशारा करके एग्रीमेंट हो गया, वहाँ चली जाती थी। पति भी जो है देखता था कि पिताजी कब सोएँगे, चाचा कब सोएँगे और कब जो है वो खर्राटे मारने लगेंगे। और जब वो खर्राटे लगे ने तो पति जो है चुपचाप उठ के जो है वो वहाँ जाता था जहाँ पत्नी से उसका एग्रीमेंट हुआ था। भारतीय परिवारों में, बहुत सारे परिवारों में आज भी यही स्थिति है। पति पत्नी को एक दूसरे से बात करने के लिए अनुमति नहीं देते, यौन संबंध की छोड़िए। और इसका कारण पिछले दो से चार सौ सालों में, ये डिपेंड करता है कि आप किस सोसाइटी की बात कर रहे हैं, पिछले 200 से 400 सालों में भारतीय समाज में पति पत्नी को एक दूसरे से मिलने के लिए अवसर या प्राइवेसी नहीं दी जाती थी और वे लोग सब कुछ छुप छुप के करते थे, इसलिए वो एक अपराध या एक लज्जा की बात थी। जैसे ही बहू प्रेग्नेंट हो जाती थी तो सासू माँ जो है एक तरफ से तो सास चाहती थी कि एक बेटा हो, दूसरी ओर सास जो है धौंस देती थी कि अरे बेशरम, मेरे बगल से तू कब उठ के गई। मतलब दोनों तरफ से बहू की जो है मराई होती थी। यदि उसके बच्चे नहीं हुए, वो यदि गर्भवती नहीं हुई तो तू बांझ है क्या, और यदि गर्भवती हो गई तो बेशरम, कब मेरे बगल से उठ के चली गई मुझे पता ही नहीं चला। तो स्वाभाविक है कि भारतीय परिवारों में जब पति पत्नी के यौन संबंधों को अपराध के रूप में देखा जाता था तो उसके बारे में बोलने में शर्म आती थी। कौन चोर है जो समाज में खड़े होकर अपने आप का परिचय दे कि मैं फलाने जगह का प्रसिद्ध चोर हूँ, लुच्चा हूँ, लफंगा हूँ, हत्यारा हूँ।
उसी तरह से भारतीय समाज में पिछले 200 से 400 सालों में पुरुष और स्त्री, पति और पत्नी को एक दूसरे से बातचीत करने के लिए छोड़िए, यौन संबंध छोड़िए, इवन बातचीत के लिए फ्रीडम नहीं दिया जाता था। इस कारण यौन संबंध एक अपराध बन गया। इसका दूसरा परिणाम यह हुआ कि विवाह इक्वल टू, विवाह का मतलब सेक्स, यह सबके मन में बैठ गया। और वो भी कैसा सेक्स? छुप छुप के। विवाह का मतलब है लुका छुपी यौन संबंध। इसलिए जब भी विवाह की बात होती है तो लोग कहते हैं, अरे बाप रे, बच्चे भी सुनेंगे क्या? अरे तुम बड़ा लेक्चर दे रहे हो, तुम्हारे साथ टीवी पे बैठ के बच्चे जो देखते हैं वो तुमसे ज्यादा समझते हैं। टीवी क्यों नहीं ऑफ कर देते? मुझे क्यों भाषण दे रहे हो कि आप यौन संबंध के बारे में बोलेंगे? पहली बात, विवाह का मतलब वो नहीं है। दूसरी बात, तुम्हारे घर में जो नंगा नाच होता है टीवी के ऊपर, उसके बारे में तुम्हें लज्जा नहीं आती क्या? ये बातें जरा सीरियसली सोचें। जो सुन रहे हैं मैं सबसे बोल रहा हूं। और इस विषय के जीवन के कई अलग-अलग भागों के ऊपर प्रभाव है जो हम धीरे-धीरे प्रभु ने मदद की तो देखेंगे। तो आज मेरा पहला प्रश्न ये था, पहले तो मैंने सखा और सखी का उत्तर दिया, उसके बाद मैंने फिर आपको बताया कि आज भारतीय समाज में क्यों विवाह के बारे में बोलते हैं तो सीधे-सीधे नौकरी के बारे में या एजुकेशन के बारे में पूछते हैं। इस तरह से न्यूट्रल तरीके से पूछने के बदले बड़े ही लज्जा के साथ क्यों बोलते हैं, क्यों पूछते हैं? और जहां शादी हुई है वहां स्त्री का प्रेग्नेंट होना तो नेचुरल है, उसके बारे में क्यों पूछते समय या बोलते समय इतनी लज्जा होती है? इस सब का कारण पिछले 200 से 400 साल में हमारा समाज जो भ्रष्ट हो गया था, ये उसका कारण है। और बार-बार मैं याद दिलाना चाहता हूं, इसमें अंग्रेजों ने बहुत योगदान दिया है, समाज को भ्रष्ट करने में अंग्रेजों ने बहुत योगदान दिया है। इसलिए कोई भी मसीही, मैं याद दिलाना चाहता हूं कि कोई भी मसीही अंग्रेजों की स्तुति ना करे, अंग्रेजों की प्रशंसा ना करे। आप कहेंगे कि अंग्रेज, अरे कैसी बात कर रहे हैं, मैं विषय से थोड़ा डाइवर्ट करना चाहता हूं। कैसी बात कर रहे हैं, भारत में छुआछूत प्रथा तो अंग्रेजों ने बंद की। अकल के दुश्मनों, आज भी छुआछूत प्रथा अंग्रेजों के बीच में है। वहां कुछ खास कौम के लोग कुछ खास कौम के लोगों से न, शादी नहीं कर सकते, उनके साथ बैठ के खाना नहीं खा सकते। वो लोग यहाँ छुआछूत दूर करेंगे क्या?
कई लोग कहते हैं कि अंग्रेज़ों ने सती प्रथा पर रोक लगाया, खाक रोक लगाया। सती प्रथा का विरोध जो है भारतीयों ने किया था। इन कई भारत, ये कई भारतीय लोग अंग्रेज़ों के कॉलेज में जाके इन्होंने एजुकेशन ज़रूर लिया था, लेकिन ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी सती प्रथा पर रोक लगाने के बिल्कुल विरुद्ध थी। उसका विरोध भारतीयों ने किया था। तो इसलिए बातचीत करने के साथ साथ मैं याद दिलाता जाना चाहता हूँ कि अंग्रेज़ों के तलवे न चाटें और अंग्रेज़ों को अपना उद्धार करता ना माने। हम भारतीयों ने अपने स्वयं का ही जो है कल्याण किया है भारत में। ये बात अलग है कि अंग्रेज़ों ने जब वो आए थे उस समय कई कॉलेज वगैरह की स्थापना की, लेकिन ये कोई नहीं बताता कि अंग्रेज़ों ने जब हिंदुस्तान के ऊपर नियंत्रण कर लिया, तब सारे भारत में जो लाखों गुरुकुल थे उसको अंग्रेज़ों ने बंद करवा दिया था, उसको इलीगल बना दिया था। उन लोगों ने बहुत हिंदुस्तान के लिए जो है नुकसान किया है। सारा हिंदुस्तान गुरुकुलों से भरा हुआ था। मैं खुद केरल में इस तरह के गुरुकुल ज़रूर बच गए थे। मैं खुद एक गुरुकुल में जा चुका हूँ। जब मैं पाँच साल का था तब मुझे गुरुकुल में भेजा गया था। मेरे वाइफ के गाँव में भी एक गुरुकुल बचा हुआ था और मेरे बेटे को वहाँ भेजा गया था। वहाँ जाकर अक्षर का अभ्यास हमने वहाँ पर किया था। लेकिन इन जनरल सारे केरल में अंग्रेज़ों का असर कम था, ये भी मैं बता दूँ। उत्तर भारत था जिस पर कड़ा नियंत्रण किया था, तो उन्होंने बहुत बर्बादी की थी। तो भारत में पारिवारिक जीवन के बारे में जो गलत फहमियाँ हैं, इसके पीछे हमारे समाज में जो भ्रष्ट सोचने का तरीका है ये और विदेशियों का असर, ये मिलाकर भारतीय समाज में विवाह को एक अपराध के रूप में, विवाह को सिर्फ़ सेक्स के रूप में देखा जाने लगा। मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ कि विवाह करने के बाद पति पत्नी के बीच में सिर्फ़ एक ही संबंध होता था, जब वो लुका छुपी से सेक्स संबंध स्थापित करते थे। इसलिए विवाह को हर कोई सेक्स समझता है। विवाह सेक्स नहीं है। विवाह एक सखा और एक सखी, एक दूसरे के साथ, एक दूसरे का बोझ संभालते हुए जीवन बिताते हैं। यह है परमेश्वर के वचन के अनुसार विवाह। प्रभु की दया से भारतीय समाज में जो जॉइंट फैमिलीज़ है, संयुक्त परिवार, वो टूट रहे हैं। एक तरफ़ से ये अच्छा नहीं है, लेकिन दूसरी ओर से संयुक्त परिवार टूट रहे हैं, उसके कारण लोग प्राइवेसी क्या है इसको समझने लगे हैं और प्राइवेसी को अब ज़्यादा आदर देने लगे हैं। <clears throat> उत्पत्ति दो के अठारह में हमने देखा, परमेश्वर ने कहा कि मनुष्य के लिए अकेला रहना उचित नहीं है। लेकिन प्रभु के वचन में विवाह संबंधित नियम, कानून, सुझाव सब जगह मिलते हैं। हम में से ज़्यादातर लोगों की आदत यह है कि हम प्रभु का वचन पढ़ते हैं तो विवाह आदि से संबंधित जो पद है उनको आँख मीच के पढ़ते हैं। लेकिन यदि आप व्यवस्था विवरण के 24 के पाँच को पढ़ेंगे, व्यवस्था विवरण 24 के पाँच में हम पढ़ते हैं, यदि एक व्यक्ति की नई नई शादी हुई है तो वो ना तो सेना में भर्ती किया जाए, ना ही उसे इस तरह की, इस तरह का कोई काम, सरकारी काम दिया जाए। यहूदी जो नौजवान होते थे, वे जब 21 साल के हो जाते थे तो परिपक्व होने के साथ साथ उनको यहूदियों की आर्मी में कुछ साल काम करना पड़ता था। लेकिन प्रभु का वचन कहता है कि इस तरह से यदि आर्मी में काम करने के लिए किसी की बारी आती है, लेकिन अभी अभी उसकी शादी हुई है तो फिर प्रभु के द्वारा बनाया गया जो समाज है, उस समाज में जो सामाजिक नियम है, उससे वो मुक्त है। प्रभु के वचन में विवाह को इतना महत्व दिया गया है कि प्रभु के द्वारा नियुक्त सामाजिक नियम से भी, प्रभु के द्वारा नियुक्त नियम से प्रभु स्वयं उसको मुक्ति देते हैं। ना केवल उसे सेना में जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन साल भर के लिए वो सेना से और उसी तरह से जो ज़बरदस्ती काम करवाए जाते हैं उससे मुक्त रहेगा। आगे हम देखते हैं, वह अब उसने जो पत्नी ब्याह ली है उसके साथ आनंद मनाने के लिए एक साल स्वतंत्र रहेगा। प्रभु का प्रभु के वचन में हम देखते हैं कि प्रभु ने ना केवल विवाह नामक संस्था की स्थापना की, बल्कि विवाह नाम की जो संस्था है उसकी सुरक्षा के लिए तमाम नियम बनाए। और ये नियम तो ये कहता है कि प्रभु के द्वारा बनाए गए सामाजिक नियम को भी तोड़कर उस व्यक्ति को साल भर की छुट्टी दी जाए। प्रभु वैवाहिक जीवन को इतना अधिक महत्व देते हैं। आज जो लोग यहाँ प्रभु का वचन सुन रहे हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, शादी हो गई, बीवी सुबह से शाम तक यह आपके गुलामी करती है, आपने कभी उसको अपनी पत्नी समझा है क्या?
अक्सर मैं लोगों की बातचीत सुनता हूँ, उसमें एक बात जो बार बार आती है वो ये है कि मैं तो अपनी पत्नी को जूते की नोक पे रखता हूँ। इससे भी गंदी बात लोग पुरुष बोलते हैं, लेकिन वो मैं यहाँ नहीं बोलूँगा। आप अनुमान लगा सकते हैं क्या बोलते होंगे, काहे की नोक पे रखते हैं। स्त्री का इतना घोर अपमान ये किसी भी मसीही परिवार में नहीं होना चाहिए। प्रभु का वचन याद दिलाता है कि यदि आप सखा हैं तो वो सखी है। दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, कॉम्प्लीमेंट हैं। और इस कारण आगे बढ़ने से पहले यहाँ जितने लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं उन सबको मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ, प्रभु ने वैवाहिक जीवन को जिस तरह से बनाया है, क्या उस तरह से आप जी रहे हैं? बहनें बहुत खुश हो जाएँगी, हाँ हाँ हाँ, शास्त्री अंकल सही कह रहे हैं। ऐसा है, बहनें कोई दूध की धुली हुई नहीं है। बहनों के बीच में भी कई हैं जो अपने पति को, पति तो कम से कम उसको कहता है कि मैं उसे जूते की नोक पे रखता हूँ। ऐसी कई बहनें हैं जो अपने पति को जूते के नीचे रखते हैं, ऐसे भी कई लोग हैं। आज उन सबको मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि स्त्री जूते की नोक पे रखने वाली चीज नहीं है, पुरुष जो है वो जूते के तले रगड़ने वाली चीज नहीं है। परमेश्वर ने पारिवारिक जीवन को जो बनाया है उसको परमेश्वर के ही वचन से समझकर उसके अनुसार व्यवहार करना जरूरी है। परमेश्वर विवाह को इतना महत्वपूर्ण समझते हैं कि परमेश्वर के द्वारा ही बनाई गई जो सामाजिक व्यवस्था है उसमें भी परमेश्वर नव विवाहित पुरुष को छूट देते हैं। इसी पुस्तक के व्यवस्था विवरण के 20वें अध्याय के 7वें पद में हम देखते हैं, किसी पुरुष ने, किसी पुरुष की मंगनी हुई है क्या? ये उन्हीं लोगों के लिए है जो सेना में जाने वाले थे। किसी पुरुष की मंगनी हुई है क्या? ऐसा है तो वो अपने घर वापस जाकर उस स्त्री से विवाह करे, कहीं ऐसा ना हो कि वो युद्ध में खत्म हो जाए और उस स्त्री को कोई और पुरुष ले ले या उससे कोई और पुरुष विवाह कर ले।
पुराने नियम में यदि कि, किसी स्त्री की मंगनी हुई थी और यदि पुरुष युद्ध में मर जाता है तो फिर उसकी शादी में काफी अड़चन आती थी। ये परमेश्वर के द्वारा बनाई गई व्यवस्था नहीं थी, लेकिन हम जिस समाज में रहते हैं कई बार उस समाज की जो कुरीतियां हैं उसको हम मसीही विश्वास में ले आते हैं। यहूदी लोग यहूदी विश्वास में ले आए थे और इस कारण यदि किसी स्त्री का मंगेतर युद्ध में मर जाता था तो कई बार उस स्त्री के लिए उस समाज में गुलामी या कई समाजों में वेश्यावृत्ति के अलावा और कोई रास्ता नहीं रह जाता था। यह परमेश्वर के द्वारा बनाया हुआ नियम नहीं है। परमेश्वर के द्वारा बनाए गए नियमों के साथ-साथ यहूदियों ने अपने आसपास के समाजों में जो होता था उसको देखकर तमाम तरह की कुरीतियां ले ली थी। उस कुरीति के कारण परमेश्वर ने यह बात कही। याद रखें, यहूदी लोग 400 से अधिक साल मिस्र देश में गुलाम रहे थे। मिस्र देश वैवाहिक जीवन संबंधित कुरीतियों से भरा हुआ था। आज हम सोच नहीं सकते हैं, ऐसी कुरीतियां थी। उदाहरण के लिए मिस्र में जो मिस्र में जो फिरौन थे उनके बारे में बहुत ज्यादा डिटेल उपलब्ध है और उनमें से कई लोगों के जो शव शरीर है, मम्मी जिसे बोलते हैं, वो उपलब्ध है और लिखित इतिहास उपलब्ध है, जिसमें ये देखा गया है कि भाई अपनी बहन से शादी कर रहा है, बहन अपने भाई से शादी कर रहा कर रही है, कोई अपनी माँ से शादी कर रहा है, कोई अपनी मौसी से शादी कर रहा है, कोई अपनी अपने फूफा से शादी कर रहा है। इस तरह की तमाम कुरीतियां थीं। उनके बीच में 400 साल रहने के बाद यहूदी लोगों ने तमाम तरह की कुरीतियां उन लोगों से सीख ली थी। इन कुरीतियों के कारण यदि कोई स्त्री, किसी स्त्री का, यहूदी स्त्री का मंगेतर शादी से पहले मर जाता था तो उसको स-, समाज में अति भयानक गुलामी सहनी पड़ती थी।
इस बात को जानकर परमेश्वर ने आज्ञा दी कि यदि किसी की मंगनी हुई है तो उसे युद्ध में ना भेजा जाए, जाकर शादी करे और शादी करते ही उसको एक साल के लिए वैसे भी जो है छुट्टी मिल जाएगी, वो अपनी पत्नी को खुश करे, उसके बाद युद्ध में जाए। परमेश्वर के वचन में विवाह, विवाह की पवित्रता, विवाह की सुरक्षा और विवाह की सुरक्षा के लिए परमेश्वर के द्वारा बनाए गए जो नियम और कानून है, इसके बारे में बहुत कुछ कहा गया है। लेकिन जैसा मैंने कहा, हम में से अधिकतर लोगों की आदत है, वैसे भी हम भारतीय लोग जो है विवाह को बड़ी लज्जा के साथ विवाह के बारे में बोलते हैं। इस कारण प्रभु के वचन में विवाह से संबंधित जो चीजें हैं, जो कुछ कहा गया है, उसको हम बड़ी लज्जा के साथ पढ़ते हैं। परिणाम क्या होता है कि हमको दिखता ही नहीं है कि प्रभु का वचन ये कह रहा है। नीति वचन के पाँचवें अध्याय के अठारहवें पद में मैं अनुरोध करूँगा कि अपने बाइबल में उसको बाद में आगे को पढ़ लें, अभी मैं सिर्फ अठारह पढ़ूँगा। नीति वचन पाँच के अठारह में लिखा हुआ है, तेरा सोता अनुग्रह से भरे या तेरे सोते पर अनुग्रह हो। अपनी युवा पत्नी के साथ युवा काल में आनंद करना। विवाह जीवन की तुलना सोते से इसलिए की गई है कि जब नीति वचन लिखा गया था तब लोगों के लिए शुद्ध मीठे जल के लिए पानी के सोते ही रास्ता हुआ करते थे। पाइप तो होते नहीं थे, प्यूरिफिकेशन प्लांट तो होते नहीं थे। तो कहीं यदि कोई सोता मिल जाता था, पानी का सोता, तो लोगों की तो लॉटरी निकल आती थी। उसके चारों तरफ फिर बावड़ी वगैरह बनाकर लोग उस मीठे पानी का पान करते थे। और मीठे पानी का सोता पुराने नियम में बहुत महत्वपूर्ण बात थी। मैंने अपने जीवन में कई सोते देखे हैं, बाप रे, देखकर दिल खुश हो जाता है। मेरे घर में जब कुआँ खोदा जा रहा था, अब तो कुआँ बिगड़ गया लेकिन खोदा जा रहा था, तो पहली बार जब उसमें सोता दिखाई दिया तो मुझे ऐसा लगा जैसे लॉटरी टिकट जो है, लॉटरी खुल गई हो। मैंने ऊपर से बाकायदा उसको एक ग्लास नीचे दिया, एक ग्लास पानी भर के देना, उसने एक ग्लास पानी भर के दिया। मैंने उसका पान किया जैसे कि मैं अमृत पान कर रहा हूँ। जो समाज पानी के सोते पर डिपेंड करते हैं, केरल में अभी भी काफी कुछ सोतों पर या कुओं पर आश्रय है। ऐसे समाजों में सोता जीवन में एक बहुत महत्वपूर्ण चीज है जो प्यास को तृप्ति देता है। जब प्रभु का वचन कहता है कि तेरे सोते पर अनुग्रह हो या तेरा सो-, सोता अनुग्रहित हो, तो प्रभु के कहने का मतलब है विवाहित वैवाहिक जीवन जिस तरह से पानी का सोता प्यासे को जो है प्यास बुझाता है, वैसे ही मनुष्य जीवन में एक बहुत महत्वपूर्ण कार्य करता है। अपनी युवा पत्नी के साथ आनंद और मगन रहे। शादी 50 या 60 साल के बाद करने की बात नहीं है। 50 या 60 के बाद तो पुनर्विवाह होता है, कोई विधुर हो जाता है या विधवा हो जाती है तब पुनर्विवाह हो जाता है। शादी तो युवा उम्र में करने वाली बात है। प्रभु का वचन इस बात को बार-बार ध्या-, जो है याद दिलाता है। ये मैं क्यों कह रहा हूं, ये बाद में याद दिलाऊँगा, वो भी विवाह से संबंधित बहुत महत्वपूर्ण बात है। लेकिन तेरा सोता अनुग्रहित रहे, अपनी युवा पत्नी के साथ आनंद करना, प्रभु का वचन ये याद दिलाता है कि प्रभु के द्वारा स्थापित किए गए या की गई जो संस्थाएँ हैं उसमें एक सबसे महत्वपूर्ण संस्था है विवाह, और विवाह को संपुष्ट बनाना हम सबकी जिम्मेदारी है। प्रभु ने मदद की तो हम इस सीरीज को जारी रखेंगे, लेकिन आज मैं एक बात सबसे पूछना चाहता हूं, दो बातें। कहीं ऐसा तो नहीं कि पृष्ठभूमि के कारण आप, गलत पृष्ठभूमि के कारण आप विवाह को सेक्स समझते हो। विवाह सेक्स नहीं है, सेक्स विवाह नहीं है। यौन संबंध सिर्फ विवाह का सिर्फ एक घटक है। दूसरी बात, यह परमेश्वर के द्वारा स्थापित की गई संस्था है और इसलिए हम सब एक दूसरे के पूरक हैं, पति पत्नी एक दूसरे के पूरक हैं। इन बातों को समझने के लिए और अपने जीवन में व्यवहार में लाने के लिए प्रभु मदद करे। कुछ लोगों ने मेरे YouTube पर आकर मेरे संदेशों में पूछा है कि मेरा मोबाइल नंबर क्या है। मैं अपना मोबाइल नंबर बोलने जा रहा हूं। आइंदा हर संदेश में मैं मो-, मोबाइल नंबर दे दूँगा, आप नोट कर लीजिए। लेकिन एक अनुरोध, मोबाइल नंबर मिल जाए तो सुबह, दोपहर, शाम, रात फोन करना ना स्टार्ट कर दें।
आजकल व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप के द्वारा संदेश भेजिए। आपको प्रश्न पूछना है, ऑडियो भेजिए। आपको प्रार्थना चाहिए, ऑडियो भेजिए। आप यदि बार बार बुलाएँगे तो मैं आपको बैन कर दूँगा। ओके? उसके पीछे कारण है आ, काफी व्यस्त जीवन है, मैं सुबह दोपहर शाम रात फोन अटेंड नहीं कर सकता। लेकिन हाँ, जरूरी हुआ तो मैं खुद आपको समझ दूँगा, समय दूँगा कि फलाने समय बुला लो, मैं आपके प्रश्न का जवाब दे दूँगा। मेरा नंबर है ट्रिपल नाइन नौ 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 triple nine five one nine eight six nine zero. मैं फिर से याद दिला रहा हूं, triple nine five one nine eight six nine zero. आप सभी का स्वागत है मुझसे संपर्क करने के लिए। आपको प्रार्थना चाहिए, संपर्क कीजिए। प्रश्न का जवाब की चाहिए, संपर्क कीजिए। लेकिन कृपा करके व्हाट्सएप के द्वारा टेक्स्ट या ऑडियो संदेश भेजें। जरूरी हुआ तो मैं आपको बता दूंगा कि आप मुझे बुला सकते हैं। डायरेक्टली बुलाने की कोशिश ना करें। प्रभु के नाम की स्तुति हो। आज प्रभु ने जो मौका दिया उसके लिए मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूं। आप सबको प्रभु अनुग्रह से भरपूर कर दें। प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि इस वीडियो को देखने से आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। हम इस तरह के सैकड़ों वीडियो YouTube पर पहले से पोस्ट कर चुके हैं और नियमित रूप से करते जा रहे हैं। इनमें से किसी को भी मिस मत कीजिए। इसके लिए इस वीडियो के नीचे जो SCRIBE बटन है उसको दबा दीजिए और उसके बगल में ही एक घंटी का बटन है उसको भी दबा दीजिए। इसका परिणाम ये होगा कि हम जो भी वीडियो पोस्ट करेंगे वो आपको तुरंत मिल जाएगा। इसके साथ साथ जब सब्सक्राइबर की संख्या में वृद्धि होती है तो उससे हमको प्रोत्साहन मिलता है, क्योंकि हम ये समझ पाते हैं कि ये वीडियो आप लोगों के लिए अनुग्रह का कारण बन रहे हैं। तो SCRIBE से ना केवल आपको फायदा होता है बल्कि हमको भी होता है। प्रभु आपको सर्व अनुग्रहों से भरपूर करें।